Hello dear students, welcome to professor SP Goyal IAS classroom. प्यारे विद्यार्थियों, बहुत सारे बच्चों ने ये पूछा है कि सर हमारे पास जो मटेरियल है ऑलरेडी बहुत सारी आठ और दस दस जना बुकलेट ले ली हमने, वो पढ़ेगा स्टैटिक में या स्टैटिक में जो है एनसीईआरटी पढ़े। बड़ी दुविधा का आपने क्वेश्चन पूछ लिया। इसका तो आंसर बड़ा सिंपल है, इतना मुश्किल नहीं है जितना लग रहा है। ये क्या है कि आपने जो एनसीईआरटी में नोट्स बनाए हैं वो फार फार बेटर हैं then those coaching centre notes. ये तो आपने बनाए हैं अपनी इंटेलिजेंसिया से, अपनी नॉलेज से, अपने जो ना जो पढ़े है आपने एकेडमिक एक्सेलेंस से। वहाँ आपको पता ही नहीं है किसने लिखा है। क्या कोई बता सकता है जो आपने नोट्स खरीदे हैं वो किसने लिखे हैं? वहाँ नाम नहीं होता। एनसीईआरटी की किताबों में एडिटोरियल बोर्ड होता है पूरा, कितने प्रोफेसर है कितने यूनिवर्सिटीज के। तो स्टैटिक में अच्छे मार्क्स लेने के लिए, सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा लेने के लिए हमेशा एनसीईआरटी और स्टैंडर्ड बुक्स के जो आपके नोट्स हैं उनको बार बार रिवाइज करो। जो मैं आपने मेन के लिए पढ़ा है एनसीईआरटी और ये स्टैंडर्ड बुक्स, जैसे मान लिया लक्ष्मीकांत मेन के लिए पढ़े, वो सारी काम आएगी। अब उसको रिवाइज करो अपने नोट्स को, चाहे मेन के हैं वो। मैं मेन वाले क्वेश्चन क्या है उनको चार स्टेटमेंट बना देंगे सिंपल। प्रेसिडेंट की पावर पूछ ली, पार्डनिंग पावर, या रिट्स पूछ लिए सुप्रीम कोर्ट के या हाई कोर्ट के, मैंडामस ये, तो वो तो आप मेन में लिखोगे वही जो है ना उसके क्वेश्चन बन जाएंगे। तो आप डिपेंड करो अपने नोट्स पे, विश्वास करो अपने पे, विश्वास ना करके उस इंसान पे विश्वास कर रहे हो जिसको आप जानते नहीं उसने लिखा है, किस क्या पता किसने लिखा है वो, उसका कितना एक्सपीरियंस है, क्या वो यूनिवर्सिटी का प्रोफेसर रहा, प्रोफेसर रहा है तो क्या उसने उस तरह का जो उसका माइंडसेट है यूपीएससी के पेपर सेटर जैसा। ये सारी चीजें जो है आप अपनी विट से, अपनी इंटेलिजेंसिया से, जजमेंट से समझो। उससे क्या होगा, आपके रोजाना दो तीन घंटे बच जाएंगे, फालतू मटेरियल पढ़ते हो जो वो नहीं पढ़ोगे तो। ये आपकी अपनी जजमेंट है, मैं रोजाना बताता हूँ आपको। जैसे करंट में आप इतने फ्री हो गए, मैंने आपको पच्चीस सौ क्वेश्चन से ज्यादा दे दिए और सारे बच्चे ये कह रहे हैं जी हर क्वेश्चन ऐसा लगता है ये एग्जाम में आएगा, हर दूसरा क्वेश्चन लगता है। ऐसे ही आपको स्टैटिक में लगना चाहिए। और बच्चे बार बार कह रहे हैं जी आप वो और कराओ, सी सेट और ऐसे करा तो हमारा तो हो जाएगा कल्याण। मैं मेरे पास तो मैं तो करंट अफेयर के लिए आया था, मैंने कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं खोलनी या बड़ा कॉर्पोरेट खड़ा नहीं करना। मैं तो अपने चाहता हूं कि मेरे सारे बच्चे प्रीलिमिनरी में पास हो जाएं और पांच सात बच्चे आईएएस बन जाएं।
मैं तो इसीलिए आया था कि जो बच्चे ये सोच नहीं सकते थे कि हम भी आईएएस बन सकते हैं, तीन तीन बार प्रीलिम में फेल हो गए, उनको निकालना है मैंने अब। और पहली बार जो दे रहा है वो पहली बार में ही निकले प्रिलिमिनरी में, ये नहीं है कि उसको दो दो तीन तीन चांस लेने पड़े। आज हमारा बाईसवां दिन है PRELIMS SPRINT का, और आपसे जो फीडबैक आया है वो इतना ज़बरदस्त आया है कि सर हमें इससे कॉन्फिडेंस आ रहा है, हमें पता चल जाता है। और मैं ये ऐसे क्वेश्चन सारे न्यूज़पेपर से ही लाता हूँ, स्टैटिक तो कोई लाता ही नहीं मैं, जो बार बार डिस्कस होते हैं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, ये हमारा आर्ट एंड कल्चर से, ट्राइब से, क्योंकि पीवीटीजी पे हर बार एक क्वेश्चन आता है करीब करीब, आना चाहिए इस बार भी, क्योंकि इस बार तो जनमान स्कीम जो ना प्रधानमंत्री जी ने लॉन्च की है बहुत बड़ी पीवीटीजी के लिए, 75 ग्रुप है ये, सबसे ज़्यादा उड़ीसा में है, देख लेना आप ये सारा। अब ये पीवीटीजी सारे अंडमान निकोबार के सारे पीवीटीजी है, ये भी ध्यान रखना। अब इसमें जो है मंगोलॉइड फीचर्स की इनमें से कौन सी पीवीटीजी है, कौन सा पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है इनमें से, ऐसे पूछेंगे। आपने सारे याद कर लिए, अंडमान के भी, निकोबार के भी, सारी प्राइवेट ये जो है पीवीटीजीएस याद कर लिए, उसके बाद ये पूछ लिया क्वेश्चन, ऐसे निकालता एग्जामिनर। अब ये फिर आर्ट एंड कल्चर से आ गया फेस्टिवल, ये फेस्टिवल फ्रंट पेज पे जो ना इसकी पिक्चर आई थी हिंदू में, और काफी डिस्कस हो चुका है ये। In which state Makara Vilakku festival is celebrated? Very easy, ये ऐसे क्वेश्चन जो है पढ़े होंगे तो बहुत इजी हैं, नहीं पढ़े होंगे तो ये मोस्ट डिफिकल्ट है। ऐसे अब ये एनवायरनमेंट से है क्लाउडेड लेपर्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्लाउडेड लेपर्ड, ये आएगा एग्जाम में, ये मान के चलो, इसमें कुछ नहीं छोड़ना आपने। अब ये चार स्टेटमेंट है, अब इसमें से कितनी ठीक है, और ऐसी ऐसी मैंने बहुत सारी स्टेटमेंट जो है क्लाउडेड लेपर्ड पे तैयार की है, क्योंकि मुझे पता है ये क्वेश्चन आना है एग्जाम में। अब ये भी जो है हमारा आर्ट एंड कल्चर से नॉर्थ ईस्ट स्टेट से आपका एक या दो क्वेश्चन आएगा। आप रोजाना सुनते होंगे कि सर आप इतने क्वेश्चन बताते हैं, भाई ये जो है हमारी कल्चर का पार्ट है, नॉर्थ ईस्ट की हमें पता नहीं होता, वेस्टर्न घाट का हर बार एक दो क्वेश्चन आता है। अब ये देखिए, Khasis in Meghalaya are a matrilineal community. Matrilineal आप सभी को पता है, पता होना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन है, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं करूंगा। Statement two, Dorbar Shnong is a traditional village institution of Khasi community in Meghalaya. इस पे मैंने कम से कम सात आठ स्टेटमेंट दिए ऐसे क्वेश्चन निकाल के न्यूज़पेपर में से। ऐसे क्वेश्चन आएंगे जो बच्चे दस लाख बच्चे तो कहेंगे बड़े मुश्किल था ये, और जो आप लोग हैं जिनके पास इस तरह क्वेश्चन है पच्चीस से ज़्यादा, आप कहेंगे तो बड़ा आसान था सोलह जून को। अब ये लास्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे जो है इंटरनेशनल लोकेशंस पे, इंटरनेशनल खासकर अफ्रीका और सारे मिला के कम से कम दस क्वेश्चन होंगे इंटरनेशनल के। और मेरी कोशिश है कि हंड्रेड परसेंट ठीक होना चाहिए, क्योंकि मैप के माध्यम से आपको पता है आप रोजाना कर रहे हैं, इतने मैप मैं भेज रहा हूँ आपको।
Which sea channel running between Greenland and Spitsbergen connects the Arctic Ocean with Nordic seas? आप कहेंगे सर ये क्वेश्चन कहाँ से लिया? मैं तो न्यूज़पेपर से लाया हूँ, ये वर्ल्ड पेज पे आता है या तो इंडियन एक्सप्रेस में आता है या हिंदू में आता है, वो निकालता हूँ मैं। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपने अपना स्कोर बताना है, कितने क्वेश्चन आपके ठीक हुए। कोई बात नहीं है, चाहे अभी भी जो है, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, समय बड़ा कम है। ये नहीं आपके मान लिया दो क्वेश्चन ठीक हुए आज पाँच में से, आप सोचोगे मेरी तो तैयारी नहीं है, टेंशन में नहीं आना। भाई किसी दिन जो ना आपके पाँच बटा पाँच ठीक हो गए, किसी दिन हो सकता है आपने जो ना रिवीजन नहीं हुआ उस पोर्शन का जो मैंने क्वेश्चन दिए हैं, मैं पिछले उनमें से दे रहा हूँ, महीनों में से जो मैंने आपको भेज रहा हूँ हर मंथ महीने डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन उनमें से ही है ये, लेकिन कई बार नहीं कर पाते हम, दो ही कर पाए, तो उससे घबराने की बात नहीं है। ये तो आपको सिर्फ जो है चेक करने के लिए, आपको इवेलुएट करने के लिए भी आगे और थोड़ा सा कंसिस्टेंसी रखो, कंसिस्टेंसी रखनी है। एक दिन यदि आपने छोड़ दिया तो चार पाँच दिन निकल जाएँगे आपके, ये ध्यान रखना, कंसिस्टेंसी और घबराना नहीं है, क्योंकि आपसे ऊपर कोई बच्चा नहीं है, ये मान के चलो। सेल्फ कॉन्फिडेंस रखना है, ये नहीं सोचना कि ये बच्चा जो है पंद्रह घंटे रोजाना पढ़ रहा है मेरे साथ वाला और मैं सात घंटे पढ़ रहा हूँ। हो सकता है सात घंटे में आप उससे बहुत अच्छे मार्क्स ले आओ। इंपॉर्टेंट है कि क्या पढ़ रहा है वो, क्या आप पढ़ रहे हैं, क्या क्वालिटी कंटेंट है, क्या वो यूपीएससी का है, क्या यूपीएससी वो डिमांड करती है। Thank you very much.